phonepe se galat account me paise transfer ho jaaye तो क्या करें? दोस्तों, यदि आपने बाय मिस्टेक किसी को पैसे भेज दिए या फिर ट्रांसफ़र कर दिए गलत अकाउंट पे, तो कैसे आप अपना सक्सेसफुली पैसा वापस लेंगे अपने बैंक अकाउंट में? एंड ये चीज़ जो है काफ़ी लोग कर देते हैं कि गलती से किसी की दूसरी की यूपीआई आईडी पे या फिर किसी दूसरे के बैंक अकाउंट पे पैसे भेज देते हैं। तो आपने क्या करना है वो मैं आपको लाइव प्रूफ के साथ शो करूँगा। अब देखो यहाँ पे ध्यान रखना है दो तीन चीज़ें। एक तो आपको सभी लोग बताते हैं कि आप बैंक जाके पता कर लो, ऐसा कुछ होता नहीं है। आपको एक अच्छा सा सोल्यूशन बताऊंगा, वो आप अप्लाई करो, इंस्टेंटली आपका पैसा मिल जाएगा, ठीक है। तो वीडियो को स्किप मत करना, पहले स्टार्टिंग में बता देता हूँ क्योंकि ऑलरेडी मैंने काफ़ी इसके ऊपर वीडियोस अपलोड की हैं, जाके चेकआउट कर सकते हैं। यदि आप गूगल पे पे पेमेंट करी है तो वहाँ पे भी जाके चेकआउट कर सकते हैं, सारी वीडियोज़ चैनल पर अवेलेबल हैं। अब मैं तुम्हें स्टेप टू स्टेप बताना शुरू करता हूँ। देखो सबसे पहले इस चीज़ का ध्यान रखना है कि यदि आपसे गलत पेमेंट हो गई है तो आप कोशिश करो कि जल्द से जल्द इस प्रोसेस को फॉलो करें जो मैं आपको बताने वाला हूँ। ऐसा नहीं कि आज पेमेंट करी थी और यानी कि दो दिन हो गए, चार दिन हो गए, ऐसा मत, एक दो घंटे या फिर चार पाँच घंटे या फिर एक दिन लेट हो गए, चलो कोई बात नहीं, प्रोसेस अभी आप फॉलो करना शुरू करो, ठीक है। सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे आप जाओ क्रोम ब्राउज़र को ओपन करो अपने फ़ोन के अंदर, इस वाले, ठीक है, जो भी आपका क्रोम ब्राउज़र इसको आप ओपन कर लो। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको सर्च बार मिल जाता है, इसके ऊपर आप क्लिक करें। यहाँ से आपको क्या लिखना है मैं आपको बता देता हूँ, एन पी सी आई, ठीक है। सारे स्टेप्स बताऊंगा, आप ये मत सोचना कि भाई ये तो मैंने पहले ही देखा हुआ है वीडियोस में, इसके बाद जो मैं आपको प्रोसेस बताऊंगा ना चार पाँच, वो आप अप्लाई करो, आपको पैसा मिल जाएगा, ठीक है। तो आपको एन पी सी आई जैसे ही लिखेंगे उसके बाद इसको सर्च कर दो, ठीक है। सर्च करने के बाद आपको उनकी ऑफिशियल जो है वेबसाइट मिल जाएगी। जैसा कि तो मैं बता दूं, जो एन पी सी आई है ये जो है सभी यू पी आई ट्रांजेक्शन को कंट्रोल करती है, जितनी भी एप्लीकेशंस हैं, गूगल पे, phonepe, सारा जो है यहाँ पे। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि जो आपको टॉप पे लिंक मिला हुआ है इसी के ऊपर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने जो एक इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा, ठीक है। अभी ऑफिशियली जो है सब कुछ होने वाला है। यहाँ पे आपको क्या करना है, इस तरीके से तीन डॉट्स पे क्लिक करें, इसको जो है डेस्कटॉप मोड पे ओपन कर ले, डेस्कटॉप साइट पे क्लिक कर दें। अब ये इस तरीके से ओपन हो जाएगा। अभी आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको थोड़ा सा ना जूम करके दिखा देता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ आए। इस तरीके से यहाँ पे आप जाएंगे ना, यहाँ पे आपको सर्च बार मिल जाता है। सर्च बार के थोड़ा सा आप देखो गौर करके, यहाँ पे देखो लिखा है गेट इन टच, इसके ऊपर आप क्लिक करो, ये देखो, ठीक है। अब जैसे यहाँ पे सर्च करेंगे ना, क्लिक करेंगे ना, मैं आपको दोबारा बताता हूँ। ये देखो यहाँ पे गेट इन टच लिखा हुआ है, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे, यहाँ पे आएगा आपको यूपीआई कंप्लेंट, ये देखो यहाँ पे आएगा यूपीआई कंप्लेंट, इसके ऊपर आप क्लिक कर दो। जब आप क्लिक कर दोगे ना, आपके सामने इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा। अभी आपको क्या करना है, यहाँ पे कंप्लेंट आएगा एक ऑप्शन, ये देखो लिखा कंप्लेंट, एंड यहाँ पे आएगा ट्रांजेक्शन, क्योंकि आपने ट्रांजेक्शन ही तो गलत की है ना, तो इसके ऊपर आप क्लिक कर देंगे। जब आप यहाँ पे क्लिक करेंगे ना दोस्तों, अब पहला ये प्रोसेस देख लो, उसके बाद दो और बताऊंगा, वो तीनों अप्लाई करो तब जाके आपका पैसा मिलेगा आपके बैंक में, ठीक है। तो अभी आपको क्या करना है, इस तरीके से ध्यान से देखना जो मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, इस तरीके से देखने को मिल जाएगा। ट्रांजेक्शन में सबसे पहले आएगा नेचर ट्रांजेक्शन, इस तरीके से सिलेक्ट करो। आपने किसको पेमेंट करी है, किसी कंपनी को, किसी मर्चेंट को, या फिर पर्सन टू पर्सन, किसी पर्सन के अकाउंट पे कर दिया तो पर्सन टू पर्सन लिख दो, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आएगा इशू, सिलेक्ट इशू क्या हुआ है, तो आपको यहाँ पे ध्यान से सेलेक्ट करना जो आपको बताने जा रहा हूँ। यहाँ पे लिखना है incorrect transfer to another account, यानी कि गलती से जो है पैसा किसी गलत अकाउंट में चला गया, तो ये वाला सेलेक्ट करना ऑप्शन, ठीक है। सेलेक्ट हो गए दो ऑप्शन, ठीक है। अब आपको यहाँ पे लिखना क्या है, तो लिखने में आपको ये बताना है कि देखो मैं किसी को पेमेंट करने जा रहा था तो बाय मिस्टेक मेरे से गलत अकाउंट नंबर टाइप हो गया और वो वाले अकाउंट पे चला गया है पैसा।
तो यहाँ पे इंग्लिश में लिखना है, मैं आपको यहाँ पे टाइप करके दे देता हूँ और मैं कोशिश करूँगा यही चीज़ मैं लिखकर अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँ ताकि आप कॉपी करके यहाँ पे लिख लो। गाइस यहाँ पे लिखना क्या है, चाहे तो आप मेरी वाली वीडियो को पॉज करके रोक कर देख लो। लिखा है मैंने डियर टीम बाय मिस्टेक मैंने जो है by mistake I have made payment to another account, please refund my payment because I need my refund, I have urgent and I have poor background, यानी कि मेरे पास जो है बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत थी इन पैसों की और मेरा कोई बैकग्राउंड कोई अच्छा नहीं है, तो प्लीज़ यहाँ पे जो है बाय मिस्टेक मेरे से गलत नंबर टाइप हो गया है, तो ये ना मैं कॉपी करके आपको दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप इसको यूज़ कर लेना, ठीक है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप इसको कॉपी करके यहाँ पे डाल देना। उसके बाद ट्रांजैक्शन आईडी, अब ट्रांजैक्शन आईडी कहाँ से मिलती है, जैसे कि मैं तुम्हें ओपन करके दिखाता हूँ, जैसे फ़ोन पे ओपन करो, ठीक है, यहाँ पे मैं आपको शो कर देता हूँ ट्रांजैक्शन आईडी कहाँ पे। कई बार भाई लोगों को नहीं पता, यहाँ देखो हिस्ट्री आ रहा है ऑप्शन, इसके ऊपर क्लिक करो, ये देखो जैसे कि तुमने किसी को पेमेंट करी होगा तो यहाँ पे आएगा ट्रांजैक्शन, ये देखो यहाँ पे आपको यूटीआर नंबर मिल जाता है, ये देखो ट्रांजैक्शन आईडी टॉप पे आ रही है, ये देखो है ट्रांजैक्शन आईडी लिखा हुआ ना, यहाँ पे आप इसको कॉपी कर लो, देखो कॉपी भी होगी, कॉपी होगी ना, यहाँ पे कॉपी होकर यहाँ पे इसको पेस्ट कर देना, यहाँ पे इस तरीके से आओगे, यहाँ पे इसको इस तरीके से होल्ड रखना है और यहाँ पे इसको पेस्ट कर देना है। जब पेस्ट कर दोगे ना उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आएगा please enter your transaction reference number, reference number यहाँ पे वही डाल देना। उसके बाद आएगा सेलेक्ट बैंक, किस बैंक में, जिस यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि आपको अपना बैंक अकाउंट सेलेक्ट करना है, यहाँ पे आपकी सारी डिटेल आपकी डलेंगी, ना कि उसकी जिसको आपने पैसा भेजा था, ठीक है। तो यहाँ पे जो है जिसको आपने गलत पेमेंट कर दी थी, तो यहाँ पे आपको अपना बैंक जो है सेलेक्ट कर लेना, जैसे कि फॉर एग्जांपल कि जो भी आपका बैंक है वो आप सेलेक्ट कर लें, ठीक है। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे ना आपको यूपीआई आईडी पूछी जाती है, तो प्लीज़ एंटर यूपीआई आईडी, जो आपकी यूपीआई आईडी है ना वो आप एंटर करेंगे अपनी वाली, ठीक है। तो यहाँ पे आपकी जो भी यूपीआई आईडी होती है आपको पता ही है, आप phonepe पे जाओ जहाँ पे आपकी यूपीआई आईडी होती है प्रोफाइल में, वहाँ से आपको कॉपी करके यहाँ पे एंटर कर दो, ठीक है। तो यूपीआई आईडी डालने के बाद आपको आएगा एंटर योर अमाउंट, जितनी आपकी अमाउंट है please capture rupee and paise separately in the box provided. जितने आपके रुपए थे ना, जितने आपने पेमेंट करी थी, जैसे कि फॉर एग्जांपल दो के या फिर चार के, जितनी भी आपकी पेमेंट थी वो आप यहाँ पे टाइप कर। अब आपसे पूछा जाएगा कि आपने किस दिन यानी किस तारीख को आपने ये ट्रांजेक्शन करी है। देखो यहाँ पे आ रहा है डेट ऑफ ट्रांजेक्शन, तो जिस दिन आपने पेमेंट करी थी, जिस दिन आपने किसी गलत अकाउंट पैसे भेज दिए थे, वो डेट भी तो आ जाती है ट्रांजेक्शन आईडी के साथ। वहाँ पे जाओगे ना तो वहाँ पे आपको जिस दिन आपने पेमेंट करी थी वो आप टाइप कर देना, जैसे कि जितनी जितनी भी तारीख थी ना वो आप टाइप कर दें। टाइप करने के बाद दोस्तों अब आपको यहाँ पे आएगा इस तरीके से please use the calendar to the select date, ठीक है। तो यहाँ पे ये भी आ जाता है, इस तरीके से हो गया। अब email ID, email ID please enter your email ID, आपकी जो ईमेल आईडी वो आप डालेंगे, अपनी खुद की ईमेल आईडी डाल दो जिस पे आपको ईमेल आती रहती है, ठीक है। ऐसी ईमेल डालना जिस पे आपको ईमेल आती हैं, ठीक है। आपको ऐसी ईमेल डालनी जिस पे आपको ईमेल आती है, ऐसी कोई मत डालना जिसमें कोई ईमेल ही ना आए, जैसे कि बंद पड़ी हो। अब आपको आता है यहाँ पे रजिस्टर मोबाइल नंबर, जो आपका रजिस्टर मोबाइल नंबर है बैंक के साथ वो वाला आप यहाँ पे नंबर टाइप करेंगे। देखो यहाँ पे आ रहा है ना enter your register mobile number, तो जैसे आप यहाँ पे मोबाइल नंबर टाइप कर देंगे, टाइप करने के बाद दोस्तों आपको ध्यान से अपना नंबर टाइप करना है, जो नंबर आपका बैंक में डला हुआ लिंक है वही नंबर डालना है आपको, और कोई फालतू का नंबर नहीं डालना है, ठीक है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है।
जब आप नंबर डाल देंगे उसके बाद आपसे पूछा जाएगा attach your upload updated bank account. तो यहाँ पे आपको क्या कहना है, सिक्स मंथ की आपको यहाँ पे बैंक अकाउंट की जो है स्टेटमेंट निकलवा लेना, लास्ट की पिछले छः महीने की, जैसे कि आपकी पेमेंट कल परसों हुई है तो वो भी आ जानी चाहिए उसके अंदर, ठीक है। स्टेटमेंट निकाल लेना जिसमें आपको पासबुक भी होती है, आपको पता ही है, जैसे पासबुक जाते हो ना निकालते हो वहाँ पता लग जाता है किसको पेमेंट करी थी, तो आपको स्टेटमेंट में पता लग जाता है, ऑनलाइन बैंक स्टेटमेंट निकलती है छः महीने की, जितनी मर्जी निकालना चाहो तो आप वहाँ से निकाल लेना जहाँ तक कि आपने पेमेंट करी है गलत वाली, वो भी आ जाए उसके अंदर, तो वहाँ पे उनको पता लग जाएगा कि हाँ ये वाली पेमेंट हुई है। यहाँ पे चूज़ फाइल पे जाओगे तो यहाँ से उसको जो है सेलेक्ट कर लेना, इस तरीके से सेलेक्ट करोगे ना तो यहाँ पे इस तरीके से, यार एक मिनट, ठीक है, अटैच, यहाँ पे ना ये थोड़ा सा अभी ये काम नहीं कर रहा है बटन, बट ये काम करता है सबके फ़ोन में, ठीक है। तो हो सकता है यहाँ पे मैंने इसको डेस्कटॉप मोड में इनेबल किया हुआ, इस तरीके से बैक करके देख लेता हूँ। तो अभी ना इस तरीके से जाने के बाद यहाँ पे हम सेलेक्ट करते हैं, ये देखो यहाँ पे चूज़ फाइल पे जाओगे ना, यहाँ से देखो सेलेक्ट हो जाएगी फाइल, ठीक है। तो यहाँ पे जाओगे मीडिया पिकर, तो यहाँ से वो फाइल सेलेक्ट कर लेना, ठीक है, जो आपने यहाँ पे बैंक स्टेटमेंट निकालते हो ना ऑनलाइन वो। उसके बाद यहाँ पे सबमिट कर दो। जब आप सबमिट कर दोगे ना तो जैसे आप सबमिट कर दोगे आपको जो है इनके द्वारा ईमेल पर आपसे कॉन्टैक्ट कर लिया जाएगा, सारी डिटेल निकल जाएगी आपकी, ठीक है, और वहाँ पर आपको सोल्यूशन मिल जाएगा। अब आपको हो सकता है कि तुरंत के तुरंत तो यहाँ पे सोल्यूशन ना मिले, बट हो सकता है कि आपको ये मिल भी जाए, ठीक है। एक प्रोसेस ये कर दिया। अब दूसरा प्रोसेस क्या करना है, जैसे कि आपकी पेमेंट बहुत ज़्यादा थी तो आप क्या करना है, अपनी पासबुक लेकर जाना बैंक, ठीक है, बैंक जाना है आपको, और वहाँ पे पासबुक में जो है एंट्री करवा लेना, डलवा लेना, जहाँ से आपकी सारी इन्फॉर्मेशन आ जाए कि हाँ वाकई में आपने इसको पेमेंट कर दी थी। तो बैंक जो है अपने लेवल से उनको बात करेगा, कॉन्टैक्ट करेगा जिस भी गलत व्यक्ति को आपने पैसे भेज दिए थे, ठीक है, गलत account में, गलत व्यक्ति नहीं, गलत account में भेज दिए थे, तो बैंक जो अपने लेवल से बात करेगा कि हाँ इतनी अमाउंट है तो ये रिफंड कर दी जाएगी आपके बैंक account में। बट आप जा, आपको जाना पड़ेगा बैंक और अपनी सारी डिटेल लेके चले जाना, आधार कार्ड, पैन कार्ड या फिर बैंक की सारी इन्फॉर्मेशन ले जाना और बैंक स्टेटमेंट भी निकलवा लेना या फिर अपडेट करवा लेना पासबुक, वहाँ पे उनको खुद ही पता लग जाएगा। उनको आप बता देना कि इतनी पेमेंट कर दी है मैंने इस वाले account पे, तो बैंक जो है उसको मैसेज करेगा उस वाले व्यक्ति को जिसके ऊपर आपने भेज दिया था पैसा। अगर ज़्यादा अमाउंट चला गया, दस हज़ार, बीस हज़ार, पंद्रह हज़ार, ठीक है, तो वहाँ पे जो है बात करके आपका पैसा रिफंड करवा देगा। और एक और चीज़ बता देता हूँ आपको क्या करना है, यहाँ पे मैं आपको एक नंबर दे रहा हूँ phonepe का कस्टमर केयर नंबर, आप सर्च कर लो phonepe कस्टमर केयर नंबर। आप जैसे ही सर्च करेंगे ना phonepe कस्टमर केयर सर्च, आप सर्च करो, सर्च बोल रहा हूँ मैं, आप सर्च करें phonepe कस्टमर केयर नंबर, आपको ये वाला कस्टमर केयर नंबर मिल जाएगा। इनसे आप बात करके इनको ही बोल सकते हैं कि ऐसा ऐसा हो गया, तो ये भी आपको अच्छे से गाइड कर देंगे कि आपको क्या करना चाहिए। तो पहला आपको क्या करना है, एन पी सी आई वाला प्रोसेस करना है जो मैंने आपको क्रोम पे बताया था। दूसरा है कि आपको बैंक जाकर अपनी सारी डिटेल लेके जाओ, उनको बताओ कि ऐसा ऐसा हुआ है, अगर आपकी पेमेंट ज़्यादा हो गई है, ठीक है। तीसरा है कि आपको यहाँ पे कस्टमर केयर से बात करनी है। ये तीन तरीके हैं और इनके अलावा कोई तरीका नहीं है, यही तीन तरीके सबसे बेस्ट है, आपको यहीं पे सोल्यूशन मिल जाएगा। हो सकता है कि क्या पता आपके बैंक वाले ही आपका ये काम करवा दें, और पहला भी मैंने आपके साथ तरीका बता ही दिया है। और अगर आपको और कुछ पूछना है तो प्लीज़ आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। फिलहाल आज की इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। अगर आपको कोई जानकारी चाहिए कि हाँ अभी ये प्रोसेस कैसे करना है, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूरी जानकारी बता दें, और ये भी बता दो कि कितनी पेमेंट आपने कर दी है, ताकि मुझे पता चले कि हाँ अगर ज़्यादा अमाउंट वाले लोग भी हैं तो क्या प्रोसेस करना चाहिए, वो भी मैं आपको बता दूंगा। तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट बॉक्स में इन्फॉर्म करें, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब कर लो तभी मेरी वीडियो जो है आप तक पहुँच पाएंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much guys.